हालो फ्रेंड्स, वेलकॉम टो भिरेंड्स अकाडेमी आज ये आमें डिस्कॉस करीवा पेडागोजी प्राक्टिस सेट फोर आमें अल्लेड ये पुर्गोरु तीन टा प्राक्टिस सेट पुरा बहला से डिस्कॉस करचु तो ये जहाँ भी डिस्कॉसना में करूचो MCQ पेडागोजी परे ये सुब आपनों को मैंनों बहुत हेल्प करीवा हाइ स्कॉल टीचिंग जब पाएं, जटी पाएं, वस्टेड पाएं, अटेड पाएं, सिटेड पाएं मैं जब कोण सी टीचिंग एक्जाम पाएं आपन प्रिपार कोचन थी, एकड़ आपनों को बहुत हेल्प करीवा सो आव लेट करीवा नी, स्टाट करीवा कोस्टिन नमबर वान, तो फास्ट कोस्टिन कोण कोई जी the following three aspects of intelligence are dealt by स्टर्नबर्ग्स ट्रायार्किक थियोरी, एक्षेप्ट एड़ी कोँ कोई जी, कि तिन्नी टाइस्पेक्ट्स जों, इंट्रायार्किक थियोरी आमें कोई जू जोंटा कि स्टर्नबर्ग देथ ले, एटा कौँ जिन्सों को मैंने कभर करू नी तो फास्ट आमें जाने बाग कोँ गुडा कोभर करू जी, ट्रायारकिक थियोरी रे, तो कॉंपेंसियल करू जी, कॉंपेंसियल, एक्स्पेरेंसियल करू जी, कॉंटेक्स्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो तापरे देखिवा question number two Harvard Gardner's theory of multiple intelligences emphasizes जो multiple theory रोहीची अमरो Harvard Gardner करो तांकर से एई जो intelligence पर जहाबी तांकर थेयोरी ची तांकर कहा उपरे emphasize करोजी तांकर कहा उपरे emphasize करोजी the unique abilities of each individual जेतो आमें पड़ुचु multiple intelligence theory रोहीची आठटा intelligence आमरो रोहीची interpersonal, intrapersonal, special, musical, numerical एई सबुचु जहाब आमरो आठटो प्रोकार intelligence रोहीची according to Harvard Gardner's तो आमें इठी कहा कु प्रायर रिट्टी दोचु unique abilities प्रत्तिक individual निजर रोहीची रोहीची तो option C is right तांकर देखिवा question number three the sounds th, f, j, r एगड़ा कंचु प्रोनाउंस मुँ करची तो th कु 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 म बली या प्रोनाउंस करिवे, ph कु कु म बली या प्रोनाउंस करिवे आमें एगड़ा कु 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 फोनिटिक्स तो phonetics को आवा में कोई परिवे phonemes तो option D is right ता परे देखिवा question number 4 In order to avoid gender stereotyping in class A teacher should जदि आमें कोटे classroom दे gender stereotype को avoid करिया पाई चाहूं चू तो gender stereotype मैंने आमें जहाँ पुरबर वट दरी क्यास चू कि पुर मैंने कामा करिया दर कर जियो मैंने कामा करिया दर कर ताको आमें इना कोण चाहूंचू कि equality आने आपाई तो कोटे teacher को कामा कोण रहूची से कोण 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 कोई आमें option उड़ा को पढ़ी हूए option ए कोण कोई ट्राइटो पूट बोथ boys and girls in non-traditional rules तो एट आहीं ठीक है जिवो बाक्की कोण कोण पाई इन्हों देखां दू एको बी कोण कोई अप्रिशेट स्टूडेंस गुड़ वर्क बैसें गुड़ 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 आमें कोऊचू आमें equality को आमें को किछी मैंने दर कर तो आमरो राइट एंसर करने हीजब ट्राय टू पूट बोथ बोईज और गुड़्स इन डॉन ट्राडिशनल रूल्स जाबी ट्राडिशनल लूल्स आमरो फास्ट रोईची ताकको ब्रेक करी की दुई जणोंको इक्वाल अपर्चुनेटी दबा दुई जणोंको पाइँ गटे उपरचुनेटी दबा ता पर देखिवा तो आप्टर्चन आइज राइट ता पर देखिवा कोस्टिन नमबर फाइब शुल शुड़ क्यात्र टूंको इंडिवीजल डिफेरेंस तो इंडिविज़ल डिफेरेंस युड़ करिया पाइँ स्कुल कॉन करिव तो स्कूल कौन करिया दरकर फास्ट अप्शन कौन रोगी नेरो दाग गेप बीटूइन इंडिविजूल स्टुडेंट्स नाई एटा हो बनी इभेन आउट अबिलिटीज अन परफोर्मेंट्स अब स्टुडेंट्स अबिलिटीज अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स अबिलिटीज अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स अन परफोर्मेंट्स नोलगा, सो ताको सपोर्ट करिया पहें स्कूल कौन प्रभाइड करिवा, फर्स्ट अप्शन कौन रोजी, फोलो एचायल सेंटर करिकुलम एड़ प्रभाइड मॉल्टिपल लर्निंग अपर्चुनिटी टू स्टूडेंस, अल्रेड आमे इटर हुँ जानी परचु कि प्रत्यक पिलनामान आमे चायल सेंटर करिकुलम त्यारी करिया दर कर, आव प्रत्यक पिलनाम को अपर्चुनिट दबादर कार option B मध्य हब बनी C B हब बनी D मध्य हब बनी so option A is right ता परे देखिवा आमे question number 7 continuous and comprehensive evaluation emphasizes आमें सबड़ कोचु जोंड़ा कोचु आमें A ड़ा कोचु C C E C C E जोंट अगड़े पूरुना concept थीला A ना कोण है जाईजी साइटा C C A A for assessment continuous comprehensive assessment माने आमें continuously पिलांको assess करी बाए कौन पाइंग करी बाए अठीक कौन दे आईजी देखां तो continuous testing औने comprehensive scale to answer learning how learning can be observed, recorded and improved upon तो आमें जितले continuously जोनको evaluate कोरुचु आसेस कोरुचु कौन पाइंग कोरुचु तामें तार behavior को तार learning strategy को अबजोर कोरी पारीबु तार जहाब आउटपूड मिलूची result आसची ताको अबजोर कोरी पारीबु ताको record कोरी पारीबु आव ताउपरे ताको केमती improve कोरे हब ताउपरे कामा कोरी पारीबु आई so option B is right ता पर देख्युए question number 8 school based assessment school based assessment ता कौन देख्युए first option रोजी dilutes the accountability of boards of education नहीं अमरो बोर्स ही तो किछ न बादवा नहीं assessment रामे mostly कौन चाहू कि पिलांकर improvement हो पिलांकर तो feedback मिलू option B hinders achieving universal national standards नहीं help all students learn more through diagnosis निहाथि आमें assessment रे पड़े चूँ कि आमें diagnosis कोरू जोटा की diagnostic test कोरू आमें गोटे आमरो formative test कोरू summative test कोरू so help all students learn more through diagnosis is right option C is right ता आपने रेख्याँ बाद question number 9 question number 9 दे कौनकर उची readiness for learning refers to मने पढ़ी भापाई जो रेडिनेस ता जोटी गोटे पिला रेडि योची सब मने से पढ़ी आपाई चाहूं ची से मने इंट्रेंसेकली रेडि योची भित्तरू रेडि योची पाठ पढ़ी योची पाठ पढ़ी योची पाठ पढ़ी आपाई तो ड़ा काहा को रेफोर कोड़ची first option कोन रोची general ability level of students present cognitive level of students in the learning continuum yes आमें सब्रेजान चू कि cognitive development पाईं cognitive pillar जेतर डेवलोमेंट है जाए cognition जेतर डेवलोमेंट तर है जाए सत्ती की power जेतर आसी जाए knowledge गंस्टोर कोरी बार पिला नीजे पढ़ी हापाई ready है जाए option B is right C मदे हबनी D मदे हबनी तापरे देखिवा question number 10 question number 10 कुणको जी देखां तू a teacher has some physically challenged children in her class which of the following would be appropriate for her to say जोन teacher अच्छान जी ताँको classroom रे किचि ताँन physically challenged पिला अच्छान दी तो कौँटा appropriate way हबो कौँटा best way हबो ताँका से तो deal करी बारो कि ताँको कीची कही बारो ताँको कोम भड़े आसे सम्भधन करीवा दरकार तो देखां तू केम जी से ताँको grid करीवे first रोईला second कूची wheelchair bound children may take help of their peers in going to hall नाई आमे ताँको एभड़ा कोणसी सब्दा यूज करी पारीवानी कि जोन पिला माने wheelchair रे अच्छान ती ताँको अगर शेमाने help नियों तो ताँको pure टू ताँको सांगोटू एक कथा कोही हो बनी ताँको insult फिलाव physically inconvenience physically inconvenience भी आमे कोही पारीवू नाही ताँको कोणसी प्रकार मैंने बाधिला बड़े कथा आमे कोही पारीवनी ताँको equally rights मिलिवादर कर equal respect मिलिवादर कर जों भड़े नर्माल पिलाव को आमें दोचू तो option C is right Mohan why don't you use your crutches to go to the playground एटी कॉन आमें इंडिगर कोईचू कि ता ना भी आमें धोरूचू तो ता जमती बाक्की पिलाव को ना अंधरी के आमें कोईचू से बड़ा ता ना अंधरी के कोईचू उच ताको self-sufficient पाईँ से निज़े self-sufficient फिल करियो तेनु तको आमें कोईचू तमें कोण पाईँ निज़े क्रचे स्ने की playground को जाऊना तो अठी ताको कहा help भी दोर कर पोड़नी से निज़े self-sufficient अच्छी उच तामें ताको ता ना अरे डाको जो सो अप्शन ची इस राइट ता पर देखिवा question number 11 learning disabilities may occur due to all of the following except आमरा learning disabilities बहुत प्रकार अच्छी काहा पाईँ हुए नी हुए पचारी नी काहा पाईँ हुए नी तो cerebral dysfunction पाईँ आमरा हुए emotional disturbance पाईँ हुए behavioral disturbance पाईँ हुए cultural factor पाईँ learning disability हुए नी सा option D is right जे तो accept कोई जी तो cultural factor हुए नी ता पर देखिवा question number 12 an inclusive an inclusive school कान? inclusive school गड़ा कान? is committed to improve the learning outcomes of all students irrespective of their capabilities differences between students and sets less challenging achievement committed particular to improve the learning outcomes of special level students decide learning hits of students तो देखां दो एड़े clearly जोना पड़ जाओ जी आमें जाने चूँ inclusive school आमें सब बड़े कोऊ सब्बो पिल्लाइं कर इंप्रूमेंट दरकार फेदर से मने आमरो special child ही था पारंदी किमबा normal child ही पारंदी आमको समस्तों को पाखरू equal outcome दरकार अची irrespective of their capabilities आप्शन A is right तो आपर देखिवा gifted students तो gifted students कोँ गोची gifted students कोँ भड़े हबा दरकार sorry तो need support not ordinarily provided by the school can manage their studies without a teacher can be good models for other students cannot be learning disabled तो gifted student रामें सब कारेक्टरिस्टिक्स जानी चुँ तो सेमाने कोँ करों थी need support not ordinarily provided by the school सेमाने support तो need करों थी निहांती करों थी creativity पाई तांकर innovative idea पाई सेमाने ने कोटे mentor दरकार करों थी किन्तो ordinary वेरेन हों तांको ठीके माने extra सभोजिन सदरकार थाए तांको ठीके high level टीचर दरकार थान्ती जी निज्जे सेती की capable है थान्ती एई भोडे माने आमरों talented पिलांको आमरों जों मानों extremely talented पिलार रोचांथी gifted पिलार रोचांथी तांको help करिया पाई तांको guide करिया पाई तो support दरकार किन्तो ordinary वेरेन हों extra ordinary वेरे दरकार ता आपरे देखिवा question number 14 giftedness is due to giftedness जों आमरों कोड़े पिला भीतर आशची ता कहा पें आशची ता में बहुत सबड़े जाने चुँ नॉच्चर नेच्चर दूईटा कामा करे नेच्चर कामा करे नेच्चर रेफर्स टु एनभार्में नॉच्चर रेफर्स टु जीन ता देखांदू option C is right combination of 1 and 2 that is genetic makeup and environmental motivation ता परे देखिवा question number 15 question number 15 कोण कोई जी देखांदू which of the following is appropriate for environment conducive to thinking and learning in children कौँट appropriate environment जोँटा पिल्लां को think करी भावी भावी भारे आव पढ़ी भारे help करे देखांदू passive listening for long periods of time home assignment given frequently individual tasks done by the learner allowing students to take some decision about what to learn and how to learn एटी कौण हुए पिल्लांको उपरे छाड़ी दबा दर्कार option D is right देल्ले कौण हाब पिल्लांको गटे सेई भाड़या child friendly गटे friendly environment में ले से नीज़े decide करीवा केमती पढ़ीवा कौम भाड़या पढ़ीवा दर्कार ता decision ता उपरे छाड़ी दबा दर्कार ताको एल्लाव करीवा दर्कार स्ट्रिक्ट हबा कथा नुहा option D is right ता आपरे देखिबा शोलो नमबर देखांदू शोलो नमबर learning disability in motor skills is called आपरे देखिबा question number 17 तो question number 70 कौन कौन ची learning disability कौन learning disability is a stable state it is a variable state हाँ एटा गटे variety of टाइप प्रो जिनसाम कौ इंट्रड्यूस करूची लाइक आमारो reading प्रोब्लेम writing प्रोब्लेम motor skill प्रोब्लेम आमारो किछी psychology प्रोब्लेम एस उब जिनसा जाउँटी रोऊची आमे ताक कौ learning disability रे include करूचू तो एटा गटे variable state एटा कौनासी stable state नुहाँ सॉप्शन बी इस right ता प्रे देखिवा question number 18 question number 18 आमरो कौण कौँची the following are the steps in the process of problem solving except तो से कौँची कि problem solving जोम आमरे मेथड ओछी जोम बड़ा project मेथड ओछी experimental मेथड ओछी सेबोले आमरो problem solving गटे मेथड ओची से इटी कौँ step नाहीं एठी मैने आगो जाने जिवा आमे कौँ कौँ step थाये तो identification of problem थाये explore possible strategies थाये anticipate outcome थाये किन्तु तापरे देखिवा, question number 19, question number 19 कुण कुण कुछी, a teacher should, sorry, a teacher should, गट teacher कौँ भड़े होबा दरकार, फार्स्ट अप्शन कुण कुछी, treat errors committed by students as blunder and take serious note of each error, नाई, जमा भी नुँ हो, तापरे, major success is the number of time students ever making mistakes, नाई, not correct students while they are trying to communicate ideas, नाई, इटा भी नुँ हो, तो ताहले last हावो, focus more on lecturing and providing foundation for knowledge, तो कौँट हावो, option D is right, ताहले लेक्चेर उपरे से focus करीवे, आउ कौन करीवे, गटे knowledge रो foundation से देवे, माने पिला पुरा fundamental जिन सही strong हबा दरकार, देले जाएकी पिला आगो कु भलो करीवे, option D is right, ताहले परे देखिवा, सीमा इस डेस्परेट, देखांदू, सीमा इस डेस्परेट तो score A plus grade in an examination, as she enters the examination hall and the examination begins, she becomes extremely nervous, her feet go cold, her heart starts pounding and she is unable to answer properly, माने अभरोल एटा कोहिया पाइँ चाहूंची, ते बड़ो कोस्टिन देखिए कि माने रोरिवार कीछ नाए, कि गटे पिला आछी, तो ये A plus grade कोहिया पाइँ चाहूंची, से भलो प्रिपरेशन कर्ची, किन्तो हठात जेत्ते बड़ो चे exam hall को जाऊची, तारा हात्तो गुडो थोंड़ा है जाऊची, तारा हाटबीट बड़ी जाऊची, तो एस सबु प्रब्लेम जो हूँची, एस सबु कहा पाइँ हूची, सब देखां तु, एस सबु कहा पाइँ हूची, C may not be able to deal with sudden emotional outburst, option D is right, जते बड़े कोणसी पर्सन तांकर emotion सुइतो मने deal करी पारांती नी, emotional outburst ही जाए समाने according to situation नी जो emotion को control करी पारांती नी, सत्तले तांको एस सबु प्रब्लेम हुए, समाने बहुत नर्भस है जानती, option D is right, दापर देखिवा, question number 21, which of the following cognitive verbs are used to analyze the information given, तो analyze करिया पाई, कौन cognitive verbs तांको आमें यूज करू, एटाथ आपन मने को मने रखे आपाई, पड़िवो की analyze पाई, synthesis पाई, knowledge पाई, application पाई, आमें कौन कौन verbs सबु यूज करू, तो analyze पाई, आमें differentiate verbs तांको यूज करू, ता परे, question number 22, कौन कौँची, राजेश इजे भर्शाशियोस reader, अपाट फ्रॉम स्टूर्डिंग, हीज कोर्स बुक, ही अप्टेन गोल्स तू लाइबरेरी, और रिट्स बुक्स न डाइबर्स टोपिक्स, राजेश डाज हीज प्रोजेक्ट इभेन इन दा लांच ब्रेक, ही डाज नोट नीड प्रामोटिंग बाई हीज टीचर, और पेरेंट्स तू स्टूर्डी फोर टेस्ट, और सीम्स तू ट्रूली एंज़े लर्निंग, यह एट देखां तू, इन प्री प्रामेरी गेट साटीचर, इस्पेक्शन फ्रम बिइंग एलाउट टो डिसकोबर, यह बिकम डिस्ट्रेस्ट, वेन दे आर डिसकोरेज्ट, दे डू सर्ड दियू टो देर मोटिवेशन टू, आमें काम करे आदर कर, प्री प्रामेरी पिलांकू, यह बिकम डिस्ट्रेस्ट, कि युए रिडिवयार पॉर्जूरुजश दैनेमी जिनीदा सके था whole तुवूरद्न का टुदूरु युक्ना रिडिवरार पॉरूरोग मेदों से माने जानीबे जे तांकू केही जोने बहुत एटेंशन दो जी ना की तकू इग्नोर कोरू चोंती सबस्टन ए इस राइट तापर देखिवा क्वेस्टिन नमबर ट्वेंटिफोर अंडेस्टेंडिंग हीुमान ग्रोथ एन डेबलोमेंट एनेबल्स ए टीचर टू जेतला आमें हीुमान ग्रोथ एन डेबलोमेंट को बुझू चू गटे टीचर रो कॉन काम रहुजी गैन कंट्रोल अब लर्नर्स इमोसन वाइल टीचिंग बी क्लियर एबाउट टीचिंग डाइबर्स लर्नर्स तो निहादी आमें तरी ग्रोथ डेबलोमेंट कथा बुझू चू आमें जानी चू प्रत्तिक इंडिविजूल डिफ्रेंस आमरो रहुँची प्रत्ति मोनी सरो डेबलोमेंट अलगा-लगा गटे पर्सन टो आगटे पर्सन एटा भेरी करे तो आमें सबडे क्लियर रहीवा दरकार जितला आमें पढ़ हुचू कि आमें डाइबर्स लर्नर्स माननों को कौम भढ़ेया पढ़ हीवा तो सही वेट आमें बाहर करीवा द सोचियो कॉल्चिराल कॉंटेक्स नाई एफेप तो करे स्टुडेंट्स लर्न अनली इने सटेन वे नाई भी भी नोवेरे पिला माने लर्न करांती प्ले इस सिगनिफिकान फर कोगनेशन एड सोचियल कॉपिटेंस कॉस्चिनिंग बाई टीचर कॉंस्चिन्स कॉग्निट इफेप डेवलम्पेंट पाई चेतला में चाहू चुसतार कोगनिशन ले इंप्रूम्मेंट हो ताको सोस्यलाइज करी बहुत इंपोटन्ट तो सोस्यलाइज करी आप माने मेन कों रूँचि आमरो कामा ताको खेड कुदर इनभल करी बा दरकार सो अप्शन सी इस राइट ठीको ची? ताबरे देखिवा आमरो कोस्टिन नमबर केतर हो ची? कोस्टिन नमबर ट्वेंटी सिक्स Which one of the following is true about the role of heredity and environment in the development of a child? तो देखिवा आप फास्ट कों रूँचि दा रिलेटिव कों रूँचि दा रिलेटिव कों रिलेटिव कों रिलेटिव कामा करे आमरो जो अहाँ भी जीन इनहेरिट हो ची? From generation to generation तार अगटे individual role रूँचि विच तासी ये जो पिलांको से तो मिसुचि पियोर्स मैनां कर अगटे अलगा contribution रो हुचि सब्सटिन ए इस राइट तो कोस्टिन नमबर 27 सोसियलाइजेशन इस सोसियलाइजेशन टा कौन? rapport between teacher and taught, process of modernization of society, adaptation of social norms, change in social norms ताम यतल सोसियलाइजेशन होबा कथा कौचू, आमें adapt कर वा कथा कौचू, जहाँ भी अमरो social norms, रूँचि जहाँ भी role regulation, रूँचि सब्सटिन इस राइट तापर देखिवा, कोस्टिन नमबर 28 A PT teacher wants our students to improve fielding in the game of cricket, which one of the following strategies will best help his student achieve that goal? बट ए PT teacher अच्छांदी, जेतांको पिल्लाँको, मैंने क्रिकेट खाड़ारे, फिल्डिंग भलो हावरी सिख्या पाई, चाउंचांदी तो आमें जानचू, खेड़ा कुदरे, mostly आमको प्राक्टिस्टा बहुत दर कर थाए सो प्राक्टिस एटी कुँटियो चे देखिवा, सो अप्शन D, देखांदू, गीब स्टूडेंट्स ए लोट ओ प्राक्टिस इन फिल्डिंग, जेताले पिल्लाँ बेसी प्राक्टिस करीवे, पिल्ला तांकरो खेड़ारे सेत्ते इंप्रूब करीवे एठी कोणोसी थियोरी लागी बनी जे ताको बसी की बुझेवा पाहिम पड़िवे, एठी आपनोंको प्राक्टिकल लाइफ रे प्राक्टिस करीवा पाहिम पड़िवे तापर देखिवा, question number 29, a teacher wishes to help her students to appreciate multiple views of a situation, she provides her students multiple opportunity to debate on this situation in different groups, according to भाइगोट्स की perspective, her students will, डेस, आमरो डेस रे की छोड़े लागीवा various views and develop multiple perspective of the situation on their own तो जत्ते बढ़ा हमें कोईचो कि जाने teacher तांको पिला मानूंको एप्रिस्टेट करूचोंती मने गटे situation को multiple way रे देख्या पाई तो पिला माने सेटा केत्ते बढ़ा निजे perception तांको रे डेवलोफ कैमती हबwow से perception कैमती डेवलोफ हब 걱정 तो अप्सोण A is right इंटोनालाइज माने भित्स तांको एन अलीसिस करी बै नीजे अनलीसिस करले तांको रे परसेप्सोन जाईकी ठीक हब ता अप्सोन A is right She is given dal and rice. She mixes rice and dal and starts eating. She has dash eating rice and dal into her schema for doing things. PZ आमरो schema को था कोई तले? कि schema हैला prior knowledge जहाँ already आमा ब्रेंड रे अच्छी. तो ता परे कोण आसे? schema परे आमरो assimilation आसे. तो assimilation रे कोण हुए एठी देखाँ ताको भात्तो आव डाली दिया गला. किन्तो निज्जे ताको mix करी की खाईबा से पिला निज्जे ही कलला. तो जत्ते पड़े आमरो prior knowledge सोईतो new idea, new concept add हुए. सत्ते पड़े आमें ताको assimilation कोई. तो एठी कोण हैला भात्तो डाली ताको मिलीला. से ताको गोड़े की खाई बाड़ा ता निज्जे रो चोएस. एठी ताको उसेटा new concept तापाई से निज्जे तियारी करची. तो option B is right, assimilated. तो आमरो तिरिष्टा question आमें पूरा practice भल से कलू. आपण मैंने भी आपण मैंने करें answer देब्बे. कोमेंट रे दियों तो answer भल लागे आपण जेते ले निज्जे निज्जरो. मैंने एठी तो question ले answer रो हुची किन्तो आपण भी निज्जरो logic लगे कि इभड़ा practice करीवा मैंने सिख्खांथू. So, I hope समस्तों मैं भल लागे थी हो, like करन तो, subscribe करन तो. So, thank you. Thank you all.